हेलो दोस्तों, तो अब हम शुरू करते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। शुरू करते हैं इसकी स्थापना से। तो इसकी स्थापना 28 दिसंबर 1885 को हुई थी और ये कभी-कभी पूछ देता है कहाँ हुई थी, तो ये गोकुल दास तेज प्रताप संस्कृत कॉलेज के भवन में हुई थी। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे और इनकी जीवनी किसने लिखी? वेडरबर्न ने। इसके अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। और इनके सचिव ए ओ ह्यूम ही थे, क्योंकि यही संस्थापक थे तो सचिव यही थे। अब आते हैं इनके पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधि शामिल थे, तो ये बहत्तर थे, जिसमें सबसे ज़्यादा संख्या किसकी थी? वकीलों और पत्रकारों की। इसमें जो जो प्रेसिडेंसी शामिल थी वो है मुंबई, मद्रास, बंगाल, यूपी, अवध। इसको हमने प्रतिनिधि के संख्या के आधार पर सजा के रखा है। मतलब कहने का ये है कि बम्बई से सबसे ज़्यादा थे, फिर उसके बाद मद्रास से थे, फिर बंगाल से थे, फिर यूपी से थे, फिर अवध से थे। अब आते हैं प्रारंभ में इसका नाम क्या था, तो इसका प्रारंभ में नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, लेकिन दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम दिया गया। अब आते हैं हम लोग अगले पेज पे। हाँ, अब आते हैं यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी-कभी पूछ देता है, कांग्रेस के आधिकारिक इतिहास के रचयिता कौन थे? तो ये पटाभी सीतारमैया थे। ये भी आ जाता है कि प्रथम सम्मेलन में कुल कितने प्रस्ताव पारित हुए थे? नौ प्रस्ताव पारित हुए थे। और ये कांग्रेस शब्द कहाँ से लिया गया है? तो उत्तरी अमेरिका से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है लोगों का समूह। अब आते हैं विभिन्न मत। कांग्रेस की जब स्थापना हुई तो आपको मालूम है कि बहुत तरह के लोग बहुत सारी बातें बोले, <clears throat> उसमें से कुछ जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने आपके सामने ला रखा है। लाला लाजपत राय का कहना था ये डफरिन के दिमाग की उपज है। इसे सुरक्षा कवच किसने कहा? वेडरबर्न ने। वेडरबर्न कौन था? जिसने ए ओ यू ह्यूम की जीवनी लिखी थी। इसकी स्थापना पूर्व नियोजित गुप्त योजना के अनुसार हुई थी। ये किसका कथन है? रजनी पाम दत्त का। मातृभाषा की रक्षा हेतु, मातृ सॉरी सॉरी मातृभूमि की रक्षा हेतु इसकी स्थापना हुई थी। ये किसका कथन है? एनी बेसेंट का। ये आज याचना संस्था है या भीख मांगने की संस्था है। किसने कहा? विपिन चंद्र पाल। सॉरी, याचना संस्था विपिन चंद्र पाल का कथन है और भीख मांगने वाली संस्था जो है बाल गंगाधर तिलक की का कथन है। तीन दिनों का तमाशा किसने कहा? अश्वनी कुमार दत्त ने। न लोगों द्वारा प्रेरित न ही योजनाबद्ध, इसको किसने कहा? सर सैयद अहमद खान ने। और ये सबसे बड़ा कथन था लॉर्ड कर्जन का कि मेरी अंतिम इच्छा है कि मैं इसे शांतिपूर्ण मृत्यु में सहयोग कर सकूं। मतलब कर्जन को ये विश्वास था कि ये संस्था कुछ दिन चलेगी फिर ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये सब आपके सामने मालूम है आप लोगों को कि ये संस्था अभी तक चल रही है।
अब आते हैं लॉर्ड डफरिन की। लॉर्ड डफरिन ने क्या कहा? उन्होंने उसने कहा, एक ऐसी नगण्य अल्पमत का प्रतिनिधित्व करती है जिसको एक शानदार और विभिन्न रूपों वाले साम्राज्य के शासन भी बागडोर हरगिज नहीं दी जा सकती। तो दोस्तों, ये मेरा छोटा सा प्रयास था कि मैं आप लोगों के सामने कांग्रेस का एक संक्षिप्त संक्षिप्त विवरण ला सकूं। ऐसे ही मैं अगले वीडियो में कुछ अच्छी और अच्छे टॉपिक को लाऊंगा जो एग्ज़ाम के पर्पज़ से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्ञानी गुरुजी को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। बस यही मैं कहना चाहूँगा।